True Media ज्योतिष विज्ञान के सभी दर्शकों को हर हर महादेव। आज हम एक ऐसे विषय को लेकर के चर्चा कर रहे हैं जिसको लेकर के हर प्रत्येक व्यक्ति के मन में कभी ना कभी यह जिज्ञासा उत्पन्न होती ही होती है और हर व्यक्ति कोई भी हो, चाहे मैं हूँ या आप हो, कोई भी हो, अपना भविष्य जानना चाहता है। और हर किसी की एक इच्छा होती है कि मैं अपना जो भविष्य है वह भविष्य में क्या होने वाला है, इसकी मुझे जानकारी अगर समय से पूर्व हो जाए तो मैं अपनी समस्या को या उसकी जानकारी के अनुसार अपने आप का प्लानिंग या अपने आप की तैयारी प्रथम पहले ही घटने वाली भविष्य की जो घटना है उसकी तैयारी मैं पहले ही कर लूँ। अगर भविष्य में घटने वाली घटना अशुभ संकेत मिल रहे हैं तो उनसे सावधान होकर के बचाव की तैयारी करूँ। शुभ संकेत मिल रहे हैं तो उनसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने की तैयारी मैं करूँ। ऐसी कामना प्रत्येक मनुष्य की कहीं ना कहीं मन में अवश्य ही रहती है। तो आज हम इसी विषय पर चर्चा कर रहे हैं और हमारा विषय है कि स्वप्न के द्वारा से सपने में आपको भविष्य में घटने वाली घटनाएँ हमें पता लग जाएं, ऐसा हम क्या उपाय करें। और आज हम आपको वही उपाय बताने जा रहे हैं। अगर आपके मन में यह जिज्ञासा है कि भविष्य में जो घटनाएं घटेंगी वह मुझे पहले से पता लग जाएं, तो इसके लिए आपको थोड़ा परिश्रम करना है, खर्चा नहीं, परिश्रम करना है। एक ऐसा पेड़ ढूंढना है जिस पर अमर बेल ने पेड़ को पूरा का पूरा ढक लिया हो, ऐसा पेड़। अमर बेल के बारे में आप सभी जानते होंगे कि यह जिस पेड़ पर होती है और पेड़ पर ही अमर बेल हमेशा रहती है, तो यह जिस पेड़ पर भी होती है तो आगे सम-, जाने समय के बाद उस पेड़ को अपने फैल फैल कर यह बेल पूरा का पूरा ढक देती है। तो ऐसे ही पेड़ को, ऐसे ही वृक्ष को आपको तलाश करना है। और जब आपका यह वृक्ष तलाश में आ जाए तो वहाँ से अमर बेल लिपटी हुई पेड़ और अमर बेल दोनों जिस शाख पर लिपटी हुई हैं वह टहनी आपको तोड़ कर लानी है। और जब यह टह-, टहनी आप तोड़ लाएं तो घर पर आकर के आप जो लकड़ी है पेड़ की, उस पर आप धुनी दे करके उसे आप जला दें। और अमर बेल का जो हिस्सा है, जो बेल का हिस्सा है, उस बेल को आप रात्रि के समय सोते समय अपने तकिए के नीचे आप रख लें। और जो आप जानना चाहते हैं या जो भी विषय पर जानना चाहते हैं, उस विषय पर मंथन करते हुए, सोचते हुए, विचार करते हुए आप सो जाएं। तो आपको स्वप्न में घटने वाली जो भी घटना है, जिस पर भी आप विचार कर रहे थे, उस पर आपको संकेत मिल जाएंगे और आप इस विधि के द्वारा से, इस उपाय के द्वारा से स्वप्न में घटने वाली घटनाओं को जान सकते हैं और उस आधार पर अपने भविष्य को निर्माण के लिए अपनी तैयारी पूर्व में ही कर सकते हैं। तो आप अगर यह जानना चाहते हैं कि भविष्य में घटना घटने वाली हूँ, तो वह मुझे साधारण रूप से बिना कोई तंत्र या मंत्र या कोई बड़ा अनुष्ठान करे हुए ही वह मुझे सरलता के साथ ही मुझे संकेत मिलते रहें, मुझे पता लगता रहे, तो यह सरलतम उपाय है अमर बेल का। अमर बेल किसी भी पेड़ पर हो, पेड़ पर आपको नहीं देखना, बस यहाँ पे यही ध्यान रखना है कि जो बेल ने पेड़ को पूरा ढक रखा हो, ऐसे पेड़ का आपको तलाशना है और यही क्रिया करनी है और आपको अपने गंतव्य में सफलता अवश्य ही मिलेगी। इसी के साथ हम आपसे विदा चाहते हैं। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप हमारा True Media ज्योतिष विज्ञान को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। हर हर महादेव।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।